नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज मैं बात करने वाला हूँ स्वामी विवेकानंद उच्चतर माध्यमिक विद्यालय सीमलखेत यानी कि अल्मोड़ा में आई विज्ञप्ति के बारे में। ठीक है तो हम देख रहे हैं कि जैसे ही नया सेशन आ रहा है तो अनेक स्थानों पर नए नए जो है विज्ञप्तियाँ निकल रही हैं और इन विज्ञप्तियों के बारे में हमें जानकारी रखना बहुत ज़रूरी है ताकि हम लोग आवेदन कर सकें। अभी बीच में अरविंद पांडे जी जो कि अभी शिक्षा मंत्री हैं, उनका बयान भी आया था कि जो अशासकीय स्कूल होंगे उनमें आयोग के द्वारा जो है भर्ती करने का विचार चल रहा है। लेकिन दोस्तों इतना मान के चलिए कि जो मैनेजमेंट है या जो मैनेजमेंट के लोग हैं वो ऐसा होने नहीं देंगे, इसलिए अशासकीय स्कूल में भर्ती जो है मैनेजमेंट के थ्रू ही होनी है, तो हमें उस चीज़ को मानकर ही आगे चलना है। तो आज मैं बात कर रहा हूँ जिस विज्ञप्ति के बारे में, वो है प्रधानाचार्य के रूप में या प्रधानाध्यापक के रूप में। देखिए हाई स्कूल का है तो यहाँ पे प्रधानाध्यापक के जो है भर्ती होनी है और जो विद्यालय का नाम है स्वामी विवेकानंद उच्चतर माध्यमिक विद्यालय सीमल खेत। तो आपको पता ही है, यानी कि ये अना अनारक्षित है और स्थायी पद है और ग्रेड पे आपको पता है फिफ्टी फोर थाउजेंड यानी कि sorry fifty five thousand four hundred और बाकी जो नियम हैं वो आप इसमें से पढ़ लीजिए। और जो आवेदन करने का तरीका है वो जैसे हम शिक्षक के लिए जो है आवेदन करते हैं सेम उसी प्रकार रहेगा कि प्रधानाध्यापक पद का जो आवेदन पत्र है वो मुख्य शिक्षा अधिकारी अल्मोड़ा के कार्यालय से ही प्राप्त किया जाएगा, 300 का पोस्टल ऑर्डर या बैंक ड्राफ्ट लगाकर। ठीक है, बाकी जो शैक्षिक योग्यता है वो बाहर अंकित करनी है, लिफाफे के बाहर दाईं ओर पद एवं विद्यालय का नाम अवश्य अंकित किया जाए। प्रधानाध्यापक पद हेतु शिक्षण एवं प्रशासनिक अनुभव निम्न में से एक होना चाहिए कि क्या होना चाहिए, अब ये जानना भी बहुत जरूरी है। तो भारत में विधि द्वारा स्थापित किसी विश्वविद्यालय से स्नातकोत्तर उपाधि के साथ विश्वविद्यालय की बीएड की उपाधि या राज्य सरकार से प्राप्त जो एलटी डिप्लोमा और मान्यता प्राप्त हाई स्कूल या इंटर कॉलेज में पाँच वर्ष का अनुभव ये होना चाहिए। या इसके अलावा भारत में विधि द्वारा स्थापित किसी विश्वविद्यालय से स्नातक उपाधि, विश्वविद्यालय की बीएड उपाधि या राज्य सरकार से प्राप्त जो एलटी डिप्लोमा है उसका अनुभव होना चाहिए। और जो है हाई स्कूल में आठ वर्ष का अनुभव, हाई स्कूल में पढ़ाते हुए आठ वर्ष का अनुभव होना चाहिए। या इसके अलावा हाई स्कूल कक्षाओं में पाँच पाँच वर्ष के अध्यापन अनुभव के साथ जूनियर कक्षाओं में सात वर्ष का अनुभव होना चाहिए। कुल मिलाकर बारह वर्ष का शिक्षण अनुभव होना चाहिए, जिसमें से कम से कम पाँच वर्ष का हाई स्कूल कक्षा में अध्यापन का अनुभव होना चाहिए या जूनियर हाई स्कूल में प्रधानाध्यापक के रूप में पाँच वर्ष का अनुभव होना चाहिए, ठीक है। तो अब जो सबसे बड़ी बात है वो अनुभव प्रमाण पत्र कौन देगा, तो वो खंड शिक्षा अधिकारी के सिग्नेचर भी होंगे और मुख्य शिक्षा अधिकारी के भी होंगे और जारी करने वाले जो संस्था प्रधान है उसके भी यहाँ पे हस्ताक्षर होंगे, ठीक है। अब चलिए, ये तो हो गया जो प्रधानाध्यापक है उसके। अब मैं बात करने वाला हूँ कि कुछ अशासकीय स्कूलों में जो विज्ञप्ति आई है न्यू सेशन के लिए, तो उसके आधार पे हम लोग कौन-कौन से विद्यालय में कब कब हम लोग जा सकते हैं। तो केंद्रीय विद्यालय भारतीय तिब्बत सीमा पुलिस मिर्थी, ये पिथौरागढ़ में है। तो सेशन 2021-22 के लिए जो है संभावित रिक्तियों के सापेक्ष पूर्णतः अंशकालिक आधार पर संविदा शिक्षकों का पैनल तैयार करने हेतु साक्षात्कार का आयोजन किया जा रहा है। तो कब करना है? इच्छुक अभ्यर्थी दिनांक 25 दो 2021 व 26 दो 2021 को दिए गए समयानुसार अपने समस्त मूल प्रमाण पत्रों एवं छायाप्रति एवं पासपोर्ट साइज के फोटो के साथ साक्षात्कार हेतु केंद्रीय विद्यालय तिब्बत सीमा पुलिस मिर्थी में उपस्थित हूँ, ठीक है। तो जो विवरण दिया है वो कब करना है, जो जिसका सब्जेक्ट जो होगा उसके अकॉर्डिंग आप देख लीजिए कि 25 फरवरी को है या 26 फरवरी को है। यहाँ पे दे, दे रहे हैं पीजीटी में हिंदी, अंग्रेजी, गणित, भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान, जीव विज्ञान, अर्थशास्त्र, कंप्यूटर विज्ञान, इतिहास एवं भूगोल, ठीक है। तो अब इसमें योग्यता क्या होनी चाहिए, तो योग्यता पचास प्रतिशत होनी चाहिए, ठीक है, और बीएड होना चाहिए, और जो पीजीटी का सब्जेक्ट है वो होना चाहिए, पीजीटी जो पीजी अब जब हम करते हैं तो। और कंप्यूटर के लिए क्या क्या हो सकते हैं, तो कंप्यूटर विज्ञान में जो है पीजी होना चाहिए, बीटेक वाला कर सकता है, बीई वाला कर सकता है, तो ये सब आवेदन कर सकते हैं। कब होना है ये? 25 फरवरी को होना है, 9 बजे उपस्थित रहे, ठीक है। अब टीजीटी की बारी आती है, तो टीजीटी में जो है कौन कौन सा है, अंग्रेजी, गणित एवं संस्कृत है। तो मान्यता इसमें भी पचास प्रतिशत होने चाहिए और जो है बीएड होना चाहिए और सी टेट टू होना चाहिए, ठीक है, सी टी टी टू होना चाहिए, और ये भी 25 फरवरी को ही होगी ग्यारह बजे से। इनका समय कितना है, ग्यारह बजे है, ठीक है। अब देखिए पीआरटी में, ठीक है, पीआरटी में कितना है, सी टेट फर्स्ट होना चाहिए, वरीयता दी जाएगी, यानी कि हो तो ठीक है, नहीं हो तो अगर कैंडिडेट अच्छा हो तो सिलेक्शन कर सकते हैं। और 26 फरवरी को, ठीक है, इसकी डेट है 9 बजे। और कंप्यूटर शिक्षक या जो कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर है उसकी जो योग्यता है आप यहाँ पे देख सकते हैं इस कॉलम में, M C A, B B tech, C S, B C A, M C A, computer विज्ञान सहित I T में जो है पीजी होना चाहिए, ये सब चल जाएंगे, ठीक है। 26 फरवरी को कब से, 11 बजे से। और कोच जो है किसकी, वॉलीबॉल, क्रिकेट, बास्केटबॉल, ताइक्वांडो का कोच, ये भी 26 को होना है।
इसके अलावा योग प्रशिक्षु, ठीक है, नर्स और संगीत संगीत प्रशिक्षक ये भी 26 को ही होने हैं। तो बाकी के जो मापदंड है वो कहाँ पे देख सकते हैं आप, जो केंद्रीय विद्यालय की वेबसाइट है वहाँ पे देख सकते हैं। इसके अलावा कौन से केंद्रीय विद्यालय में विज्ञप्ति आई तो केंद्रीय विद्यालय जो ओ एल एफ रायपुर देहरादून है, उस उसमें भी जो है अंशकालीन अंशकालीन आधार पर संविदा शिक्षकों की नियुक्ति हेतु नोटिस, ठीक है। इसका मैं लास्ट में विवरण दूँगा कि कैसे सिलेक्शन होगा और हमें क्या करना चाहिए और साथ ही आ, कितने समय के लिए सिलेक्शन होगा। तो ठीक है, तो इस पर मैं बाद में लास्ट में बात करूँगा, पहले आप इसको देख लीजिए कि जो संविदा शिक्षकों का पैनल तैयार करने हेतु योग्य व इच्छुक अभ्यर्थियों से निर्धारित प्रपत्र में ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए, ठीक है। वो जो है मृथि में जो था उसमें सीधा डायरेक्ट स्कूल में जाना है और इसमें क्या करना है, आवेदन जो है ऑनलाइन मंगाए गए हैं। तो इस पर हमने जो है आवेदन पत्र भेज, ठीक है, यहाँ से डाउनलोड करना है और पूर्ण भरे हुए आवेदन पत्र को स्कैन करके विद्यालय के ईमेल पर भेजना है, ठीक है। ये विद्यालय का ईमेल है, यहाँ पे भी आप देख सकते हो, ये वेबसाइट है और मेल यहाँ पे नीचे दिया हुआ है, ठीक है। तो आप यहाँ पे से जो है स्क्रीनशॉट ले सकते हो। और यहाँ पे फिर क्या क्या किया जाएगा, कह रहे हैं कि जो इसमें से सेलेक्ट करके उसके बाद जो है अलग से क्या किया जाएगा, इसमें इंटरव्यू यानी कि साक्षात्कार के लिए फिर बुलाया जाएगा। और जो है छटनी करके देखिए, साक्षात्कार के लिए छटनी किए गए योग्य अभ्यर्थियों की सूची साक्षात्कार तिथि के सहित 22 फरवरी को जो है विद्यालय की वेबसाइट पर आ जाएगी। और उसके पश्चात, ठीक है, उसके पश्चात जो है उनको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। और यहाँ पे साफ साफ लिखा है कि विद्यालय संगठन नियम नियमानुसार संविदा आधारित व्यवस्था है, किसी भी परिस्थिति में किसी भी अभ्यर्थी को केंद्रीय विद्यालय संगठन में नियमित नियुक्ति हेतु अपनी दावेदारी का अधिकार नहीं होगा, साफ साफ लिखा हुआ है, ठीक है। बाकी का जो डिटेल है वो यहाँ पे आप देख सकते हैं और आधिकारिक वेबसाइट यहाँ पे है केवी की। अब अगले कौन से विद्यालय की बात करते हैं, देखिए केंद्रीय विद्यालय हल्द्वानी यानी कि छावनी, ठीक है, कहाँ पे, भोटिया पड़ाव हल्द्वानी जिला, ठीक है, नैनीताल में आता है। तो अब देखिए कब है, केंद्रीय विद्यालय हल्द्वानी छावनी में सत्रह दो दो हज़ार इक्कीस, अठारह उन्नीस बीस एवं जो है जो साक्षात्कार पीजीटी, टीजीटी, पीआरटी, एमआईएससी का जो पैनल गठित करना है। तो इसमें क्या है, यहाँ से आप जो है प्रपत्र यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं और जो रजिस्ट्रेशन ये सुनिश्चित कर लें, ठीक है। रजिस्ट्रेशन प्रपत्र भेजने से पूर्व हमको सुनिश्चित करना है कि हम लोग उस योग्यता को रखते हैं, ठीक है। निर्धारित पंजीकरण प्रपत्र दिनांक बारह दो दो हज़ार इक्कीस को पहुँच जाना चाहिए, ठीक है। पी पीडीएफ फॉर्म में अपलोड करना है।
और जो योग्यताएँ हैं वो देख सकते हैं, आप यहाँ पे देख सकते हैं। और सभी अभ्यर्थी कंप्यूटर हिंदी दोनों में पढ़ाने की, कंप्यूटर ज्ञान एवं हिंदी इंग्लिश दोनों में, ठीक है, बाई लैंग्वेज पढ़ाने का अभ्यास होना चाहिए। और जो है साक्षात्कार के लिए आने जाने हेतु किसी प्रकार का व्यय देय नहीं होगा, इसमें स्पष्ट बोला गया है, ठीक है। और साक्षात वाला, साक्षात्कार वाले दिन अभ्यर्थियों को मूल प्रमाण पत्र के साथ दो पासपोर्ट साइज फोटो पहचान पत्र ये लाना आवश्यक है, ठीक है। सबसे पहले कौन सा है? परामर्शदाता, काउंसलर, ठीक है। कब है इसका? सत्रह दो दो हज़ार इक्कीस को है। तो इसमें क्या होना चाहिए? जो मनोविज्ञान है इसमें परास्नातक की डिग्री होनी चाहिए तथा गाइड एवं काउंसलिंग में एक वर्ष का जो है पीजी डिप्लोमा होना चाहिए, ठीक है। और अथवा जो है M A M S M S C और sorry M A M S C M com B Ed oblique M Ed एवं गाइडेंस व काउंसलिंग में एक वर्ष का अनुभव, ठीक है। या तो ये होना चाहिए या तो ये होना चाहिए। संगीत प्रशिक्षक है, इंटरमीडिएट में जो है पचास प्रतिशत अंकों के साथ संगीत एवं जो है स्नातक की उपाधि संगीत में, ये भी सत्रह को होगा। कोच है वॉलीबॉल, बास्केटबॉल और टेबल टेनिस का, ठीक है, ठीक है, ये सब होने हैं। और इसके अलावा कौन-कौन से हम देख लेते हैं, स्टाफ नर्स का है, योग अध्यापक का है, क्राफ्ट टीचर का है, तो ये सब कब होने हैं? सत्रह को होने हैं, ठीक है। अब अट्ठारह को कौन सा होगा? पीजीटी, हिंदी, अंग्रेजी, गणित, भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान, जीव विज्ञान, अर्थशास्त्र, वाणिज्य, कंप्यूटर साइंस, इतिहास एवं भूगोल का, और योग्यता सेम है तो लेकिन ये कब होने हैं? अट्ठारह को होने हैं, ठीक है। अब कंप्यूटर प्रशिक्षक, कंप्यूटर प्रशिक्षक का भी अट्ठारह को होना है। टीजीटी में हिंदी, संस्कृत, अंग्रेजी, गणित, विज्ञान एवं सामाजिक विज्ञान और सीटेट को प्राथमिकता साफ-साफ लिखा हुआ है यहाँ पे, ठीक है। इसके अलावा प्राथमिक शिक्षक में जो है प्राइमरी पीआरटी अभ्यर्थियों की संख्या वो तय मानकों से अधिक होने पर आवश्यकता अनुसार साक्षात्कार के पूर्व जो बीस दो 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 हज़ार इक्कीस को ही स्क्रीनिंग परीक्षा आयोजित की जा सकती है, जिस हेतु अभ्यर्थी तैयार रहें। यानी कि क्या है इसके अब जो अगर ज़्यादा अभ्यर्थी आते हैं पीआरटी में, पीआरटी में अगर ज़्यादा आते हैं तो जो है स्क्रीनिंग परीक्षा भी हो सकती है, ऐसा बोला गया है, ठीक है। और इसके लिए हमें सीटेट प्रथम का होना बहुत आवश्यक है, ठीक है। तो अब ये तो हो गई विज्ञप्तियों की, तो अब इनका किस प्रकार से ये रहता है हम देखेंगे अभी किस प्रकार से इनका सिलेक्शन प्रक्रिया रहती है। तो सबसे पहले जो है कैंडिडेट को एक फॉर्म फिल करना होता है, जो कि विद्यालय में जाने पे जो है फॉर्म फिल करेंगे। फॉर्म फिल करने के बाद हमें इंटरव्यू का वेट करना पड़ता है, यानी कि इंटरव्यू होता है हमारा। तो इंटरव्यू में कम से कम तीन कैंडिडेट आने चाहिए, वो सभी जगह के लिए लागू है। कहीं भी अगर तीन से कम कैंडिडेट होते हैं तो वो इंटरव्यू जो है फेक माना जाता है या वो मान्य नहीं होगा, उसके बाद वो रद्द समझा जाता है।
तो हमें क्या किया जाता है कि या तो इंग्लिश में सवाल पूछेंगे, बहुत जगह तो इंग्लिश में ही सवाल पूछे जाते हैं, लेकिन बहुत जगह ग्रामीण परिवेश को देखते हुए भी जो है हिंदी में भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। और साक्षात्कार में जो है एक नोडल अधिकारी बैठता है, यानी कि वो हो सकता है कि डीएम बैठे या हो सकता है कि अन्य कोई भी अधिकारी उसमें शामिल रहते हैं और एक कमेटी होती है, वो सिलेक्शन करते हैं कैंडिडेट का। उसके बाद जो है फाइनल लिस्ट या तो विद्यालय की साइट पे डाल दी जाती है या खुद मेल द्वारा या मेल करके हमको भेजा जाता है, तो रिजल्ट भी बहुत जल्दी आ जाता है। लेकिन इसमें एक खामी ये है कि अगर हमारा सिलेक्शन हो भी गया तो उस बीच में अगर वहाँ पे कोई परमानेंट शिक्षक आ जाता है, परमानेंट शिक्षक आता है तो हमें अगले दिन ही विद्यालय को छोड़ना पड़ता है, ठीक है। अगर एक दिन भी हमें विद्यालय में हुआ है, दूसरे दिन परमानेंट शिक्षक हमारे स्थान पे आ जाता है तो हमें दूसरे दिन विद्यालय छोड़ना पड़ता है। तो हम जो है पुरानी जॉब तो खो ही देते हैं, साथ में नई जॉब जो हमें मिलेगी वो भी खो देते हैं। अन्यथा जो अदरवाइज अगर शिक्षक एक साल के लिए नहीं आता है तो ये बहुत अच्छा रहता है हमारे लिए, क्योंकि वेतन और जो स्कीम है वो पूरा जैसे अदर शिक्षकों को उसका लाभ मिलता है उतना ही जो है अभी संविदा पर रखे गए शिक्षकों को इसका लाभ मिलता है। और शायद इसका जो है टीजीटी में ट्वेंटी सेवन थाउजेंड और पीजीटी का पीजीटी का थर्टी फाइव थाउजेंड के आसपास जो है पे का इनका पर मंथ का रहता है। तो अच्छा खासा पैसा देते हैं, तो हम सभी कर सकते हैं, इसमें अप्लाई कर सकते हैं जिसका नज़दीक पड़ता है। लेकिन उससे पहले आप विद्यालय में अगर कोई परिचित हैं तो उनसे पता कर लीजिए कि कौन सी जो है कौन से सब्जेक्ट की सीटें खाली है। अब बहुत बार ऐसे भी कर देते हैं कि जिस सब्जेक्ट की सीट खाली नहीं है उस सब्जेक्ट में भी क्या कर देते हैं वो इंटरव्यू रख देते हैं, लेकिन वहाँ सब्जेक्ट में सीट खाली नहीं होती है, जिस कारण से खाली फजीहत हो जाती है। तो इसलिए अगर जिस भी जो केंद्रीय विद्यालय में अगर कोई जान पहचान वाले हैं तो उनसे पता कीजिए कि किस सब्जेक्ट के, जैसे माना हिस्ट्री में खाली है, हिस्ट्री में खाली है तब जाके इंटरव्यू देना बहुत अच्छा आ, माना जाएगा, क्योंकि उसमें से जो कैंडिडेट आएंगे उन्हीं में से एक चुनना है। अगर हो सकता है हिस्ट्री का शिक्षक जो है पहले से ही वहाँ उपलब्ध हो तो वो इंटरव्यू तो कर, करेंगे, कंडक्ट करेंगे, सारी चीज़ें करेंगे, लेकिन वो तब बुलाएंगे कि जब अस्थाई व्यवस्था पे कि हो सकता है कि वो हिस्ट्री का टीचर बाद में छुट्टी चला जाए या कहीं चला जाए, तब जाके उस टाइम पे बुलाएंगे, तो ये ज़्यादा फ़ायदेमंद नहीं रहता है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप सभी जो है आप सभी को ये वीडियो पसंद आएगी। अगर वीडियो पसंद आती है तो अधिक से अधिक लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।